सो now Brightcom group अब देखिए दिवाली के दिन ना अच्छी खबर आ चुकी है। सोलह रुपए पचासी पैसे, सत्रह रुपए के आसपास की क्लोजिंग है स्टॉक की। और जिस खबर का इंतजार था कि एटलीस्ट कोई न्यूज़ जो है वो कंपनी या यहाँ पर जो है मैनेजमेंट की तरफ से आता हुआ दिखे, सिंपल सी बात है जो हमें न्यूज़ चाहिए था कि अंदर क्या कामकाज चल रहा है, आगे की प्रोसेस क्या है, अभी तक कुछ भी खुलासा नहीं हुआ, क्यू टू के नंबर्स अटके हुए हैं और यहाँ पर किसी का अपॉइंटमेंट अभी तक नहीं हो रहा था। फाइनली 15 नवंबर डेट दे दी गई है मीटिंग की और यहाँ पर मीटिंग में तीन जो रीजंस हैं बताए गए हैं कि क्यों मीटिंग रख रहे हैं और क्या-क्या निकल कर आएगा। और यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात है, auditor जो गायब था ना, उसकी नियुक्ति के लिए ये मीटिंग होने वाली है। सो दैट बिग न्यूज़ है Brightcom ग्रुप के लिए और ये फर्स्ट स्टेप है और इसमें कोई भूल नहीं चाहिए कंपनी की तरफ से। तो अभी आपके सामने एक लेटर आता है और यहाँ पर जो सिग्नेचर दिए गए हैं वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की तरफ से है, जय लक्ष्मी जो कि यहाँ पर अपॉइंट करी गई थी उनकी तरफ से यहाँ पर साइन करे हुआ लेटर है, सॉरी लेटर है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो 15 नवंबर 2023 डेट रखी गई है, ऑलमोस्ट 12 और यहाँ पर 12 बजे की तरफा यहाँ पर जो है मीटिंग होगी और यहाँ पर रजिस्टर्ड ऑफिस के अंदर ये मीटिंग होने वाली है। पहला प्रपोजल यहाँ पर किया जाएगा कि भैया अपॉइंटमेंट करना है new statutory auditor of the company. अब ये होते कौन है ये देखिए, क्योंकि एक ना हमने सुन रखा है कि क्वार्टर दर क्वार्टर एक्चुअली होता ही है, क्वार्टर दर क्वार्टर जो नंबर्स है ना वो विदाउट auditor, मतलब अगर आपने नंबर पेश कर दिए मैनेजमेंट ने तो auditor जो है वो थम्स अप दे देता कि यस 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 आप जो है क्वार्टरली नंबर्स आप ला सकते हो। बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है देखा देखी नहीं करते, ठीक है, कंफर्म चाहिए होता है वो कर देते क्वार्टर दर क्वार्टर जो नंबर है। लेकिन एक होता है ईयरली नंबर जो आपका मार्च एंड में आता है, वो पूरे साल का ऑडिट किया हुआ, उसके अंदर जो auditor होता है वो मायने रखता है और वो इस कंपनी से गायब है, जो कि हमें पता ही है कि बाहर हटा दिया गया। सिंपल सी बात है। पहला यहां पर जो है उसके ऊपर मीटिंग है। दूसरा यहां पर जो है आपके क्यू टू के नंबर जो है ना उसके लिए एक्सटेंशन मांग रहे हैं, सो दैट उसके लिए मीटिंग अब ये है और डेट निकल के आएगी जो भी आएगी डेट। और यहां पर एक और बात याद रखिएगा, जो एजीएम आपकी यहां पर दिसंबर 31 तक जो डेट है ना वो अब पोस्टपोन्ड भी होगी कहीं ना कहीं, और वो यहां पर और डिले होगी एजीएम। उससे पहले क्या होगा, एजीएम से पहले auditor आपके सामने आ जाएगा। कहीं ना कहीं ये वास्तविकता वाली बात है कि आपके एजीएम से पहले auditor आएगा, यानी कि कंपनी का जो स्ट्रक्चर है वो पूरा भरने की तैयारी है, पहले भरा जाएगा उसके बाद एजीएम होगी। और बहुत सारे लोगों का ये कहना होता है डिविडेंड, देखिए बार बार उसके बारे में कोई चर्चा करनी ही नहीं है।
डिविडेंड आपको तब मिलेगा जब एजीएम हो जाएगी। एजीएम आपकी एक बार हो गई, एजीएम की जो डेट है उसके 30 दिन के अंदर, ठीक है, नेक्स्ट 30 डेज के भीतर भीतर आपके सामने डिविडेंड आपके अकाउंट में होगा। तो वो आप यहाँ पर लिख लीजिए, समझ लीजिए, डिविडेंड का यहाँ पर कोई, यहाँ पर जो रोल ही नहीं है। जब तक एजीएम नहीं है तब तक डिविडेंड नहीं है। एजीएम के 30 डेज बाद यहाँ पर जो है अंदर अंदर 30 डेज के अंदर अंदर आपके पास डिविडेंड होगा। सो दैट यहाँ पर थर्ड अदर बिजनेस आइटम्स, अब उसके अंदर क्या होगा कुछ को पता है नहीं, ठीक है। तो आपके सामने ये नोटिफिकेशन आ चुका है और ऑलरेडी यहाँ पर जो है ट्रेडिंग विंडो जो है क्लोज हो चुकी है अक्टूबर 1 से। सो दैट अभी आपके सामने कुछ भी ज़्यादा बदलाव इस वक्त जो है Q2 के जो चलते हैं वो अभी आपको देखने को नहीं मिलेगा। Q2 नंबर डिले होंगे और Q2 नंबर यहाँ पर जो है ऑलमोस्ट auditor आने के तुरंत बाद ही यहाँ पर कहीं ना कहीं आते हुए दिखेंगे। अब देखिए स्टैट्यूटरी auditor ये होते कौन है, क्या ये परमानेंट वाले हैं या फिर यहाँ पर टेम्परेरी वाले हैं? देखिए सिंपल सी बात है, जो टेम्परेरी जो होता है ना वो टेम्परेरी कुछ नहीं है। ऑलरेडी क्वार्टरली नंबर्स जो है ना, ऑलरेडी मैं अभी यार आपको बता चुका हूँ कि क्वार्टरली नंबर्स के लिए ना इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी चलेगा शायद, जहाँ तक मुझे याद है। और उसमें ना आपका ये auditor का सिर्फ और सिर्फ कंफर्मेशन चाहिए होता है, सिर्फ कंफर्म करता है कि हाँ ठीक है, ठीक है, बात ठीक है, आप क्वार्टरली नंबर ले आओ। इसीलिए लिखा रहता है अनऑडिटेड रिजल्ट, ठीक है। जो ऑडिटेड लिखा होता है वो इनकी तरफ से आता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये मैंडेटरी होते हैं कंपनी के अंदर और यही बाहर निकाले गए थे जो भी अभी थे फिलहाल, हाल फिलहाल में, ठीक है ना। तो अभी उनकी जगह लेने के लिए नए आएंगे, तो अपॉइंट जल्द से जल्द हो जाए, क्योंकि अगर ये मीटिंग अभी हो गई तो फिर कहीं ना कहीं हो सकता है कि एक से डेढ़ महीने के भीतर भीतर अगर मैनेजमेंट स्ट्रांगली वर्क करती है, सो दैट यहाँ पर कहीं ना कहीं auditor आपके सामने आ जाएगा। अब ये बहुत ही बड़ा स्टेप है, क्यों है ये बहुत बड़ा यहाँ पर इंपैक्ट डालेगा। ये पहला स्टेप है कंपनी करने जा रही है, ये पहला स्टेप है। और ये इसके अंदर क्या होगा, स्टेटरी auditor आप समझ ही गए होंगे, ये एनुअल नंबर्स जो आपके होते हैं, एनुअल नंबर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, वो यहाँ पर पूरा चेक कर कर इनकी तरफ से कंफर्म होकर आते हैं। इनके साइन चाहिए होते हैं, ये सीए आप कह सकते हैं, ये सीए होते हैं, सीए की फर्म होती है और वो यहाँ पर साइन करके देते हैं। तो उनका बहुत ही मान्य होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और ये टेम्परेरी क्या मतलब आप परमानेंट ही कह सकते हैं, जब तक आप चलाना चाहें, जब तक आपकी दोस्ती नहीं टूट रही है, सिंपल सी बात। अब देखिए मैं बहुत बड़ी बात तो नहीं बोलूंगा, लेकिन अब ये देखना है क्योंकि ये फर्स्ट स्टेप है और ये ना मेक और ब्रेक वाला है, मतलब इससे बहुत उम्मीद है, सिंपल सी बात है। यहां पर auditor कौन होगा, अब यहां पर खींचतान यहां पर स्टार्ट होगी ब्राइटकॉम ग्रुप के अंदर कि auditor कौन आएगा, कौन सी फर्म ऑडिट करने वाली ले, ये लेकर आएंगे, क्योंकि ऑलवेज अगर आप देखें ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है डिमांड जो है निवेशकों की वो है कि आप बिग फर्म्स के अंदर से लेकर आए, big 4 या बिग यहाँ पर ना फर्म लेकर आए जिसका जाना माना नाम हो, जिसका एक चेहरा हो मार्केट के अंदर वैल्यू, सिंपल सी बात है, तो वो यहाँ पर आए। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर ऑडिटिंग, ऑडिटिंग जो फर्म्स है ना वो ऑलरेडी आप डेलॉइट को जानते हैं, डेलॉइट है, केपीएमजी है, पीडब्ल्यूसी है, ईवाई है, ठीक है। तो ये फर्म्स हैं और ये टॉप फर्म्स के अंदर आते हैं और अगर इनमें से कोई एक नाम ये लेकर आते हैं तो ये बहुत कहीं ना कहीं पॉजिटिव हो सकता है ब्राइटकॉम ग्रुप के शेयर होल्डर्स के लिए। यानी कि ये पहला और मेक और ब्रेक स्टेप हो सकता है जो कि ये लेने वाले हैं मैनेजमेंट। तो अगर ये अच्छा नाम लाते हैं, और मुझे लग रहा है कि डेलॉइट नहीं बल्कि कहीं ना कहीं ईवाई हो सकते हैं, ईवाई का नाम यहाँ पर कहीं ना कहीं ये आप ना मेजॉरिटी में लेकर चल सकते हो, क्योंकि जो इजराइल के जो नंबर है, इजराइल सब्सिडरी के जो नंबर है वो ईवाई की तरफ से ऑडिट होकर आते हैं, जो कि हम बहुत पहले देख चुके हैं, सिंपल सी बात है। तो ईवाई ना कंपनी के साथ काफ़ी लंबे टाइम से वक्त, काफ़ी लंबे टाइम से जो है वो कामकाज भी कर रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर हो सकता है कि ईवाई को कंफर्म मिल जाए और ईवाई अब ब्राइटकॉम ग्रुप को जो है ना बीसीजी को यहाँ पर ऑडिट करे। देखिए ऑडिट फर्म्स बुरी नहीं होती हैं, ऑडिट फर्म्स बुरी नहीं होती, ऐसा नहीं है कि डेलॉइट, पीडब्ल्यूसी, केपीएमजी, ईवाई इनके ही हाथ में सब कुछ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सारी ऑडिट फर्म्स हैं, बहुत सारे सीएज हैं, तो उनमें से आप कुछ भी लेकर आएंगे ना। लेकिन इस वक्त ना यहाँ पर ना अगर आप देखें बीसीजी की जो इमेज है उसको सुधारने के लिए ये एक बड़ा स्टेप हो सकता है कि आप big 4 में से कोई एक को लेकर आए, क्योंकि उससे ट्रस्ट है, एक ट्रस्ट जनरेट होगा मार्केट के अंदर, आपकी वैल्यू जो है ना वो दोबारा बननी स्टार्ट हो जाएगी। ऑलरेडी बीसीजी ने अपनी इमेज जो है वो बिल्कुल जमीन के नीचे घुसेड़ दी है। तो अभी फिलहाल जो है ना, फिलहाल के आगे भी यही इंपॉर्टेंट क्या है, बहुत बड़ा खर्चा थोड़ी हो जाएगा ई वाई ई वाई से, ठीक है ना। तो वो तो आप ऑडिट कराते हो, जो वो लेंगे थोड़ा सा 10-20 का अंतर पड़ेगा यार, लेकिन आपका एटलीस्ट यहाँ पर जो है ना जो एक नाम है आपका वो बनना स्टार्ट हो जाए कि हाँ भैया ब्राइटकॉम ग्रुप के जो ऑडिटर्स हैं कंपनी के वो ये हैं और भाई बहुत बड़ा नाम है उनका, तो यहाँ पर तो चांस ही नहीं है कि इनका जो है इनके नंबर्स पर कोई एक गलती हो या जो कुछ भी हो तो वो यहाँ पर हो। एक बार auditor अगर आ जाएगा तो फिर हो सकता है कि आपका जो सालाना जो नंबर्स हैं जो पहले डिमांड कर रहे थे कि कहीं ना कहीं जो आपके auditor हैं वो आ जाएं और यहाँ पर ऑडिट करके दोबारा कहें कि हाँ भैया नंबर्स में कोई कमी नहीं है, क्लियर है, सब कुछ क्लियर है, कोई कमी नहीं है, जो नेट सेल कंपनी बता रही है वो बिल्कुल सही है, जो प्रॉफिट जो कंपनी बता रही है वो बिल्कुल सही है। पॉसिबल है कि उसके बाद एक रिपोर्ट आपके सामने जारी करी जाए, ठीक है ना। तो वो यहाँ पर है और वो इंपॉर्टेंट बहुत रखेगा, ये स्टेप इनका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये किसको ला रहे हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई big 4 में से ले आए तो तो बहुत बड़ी बात है, बहुत बहुत बड़ी बात है मेरे ख्याल से। एक पूरी कंपनी का जो कच्चा चिट्ठा है वो अगर ईवाई अगर ऑडिट करेगी ना, या कोई और भी ऑडिट करेगा, या जो भी है, ठीक है ना, लेकिन big 4 में से ले आए तो कुछ बड़ा होगा। तो अभी फिलहाल ये मत सोचिएगा कि कोई बड़ी रैली आ जाए, आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना, लेकिन अभी तो स्टॉक जो है वो धाराशाही है। ये तो ये कह रहा है 50 डेमा के ऊपर नहीं निकल पा रहा है स्टॉक, लेकिन बहुत टाइम से स्टॉक जो है वो वेट कर रहा है कहीं ना कहीं किसी न्यूज़ का, जो कि मैं ऑलरेडी आपसे कह रहा हूँ कि कोई न्यूज़, कोई वैलिड न्यूज़ नहीं आ रही है। अब वो आ चुकी है, अब ये क्या क्रॉस करवा देगी, मुझे जल्दबाजी नहीं है, मुझे चाहिए auditor. और इस वक्त बहुत ही जो एक खींचातानी चलेगी ना, वो रहेगा कि auditor कौन है। अब इस पर बात छिड़ जाएगी। निवेशक भाई छोटा मोटा नहीं है ब्राइटकॉम ग्रुप का निवेशक, 5 लाख से ऊपर के निवेशक यहाँ पर जो है ना इन्वेस्टेड है ब्राइटकॉम ग्रुप के अंदर, नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स। तो खींचातानी अच्छे तरीके से होगी कहीं ना कहीं, और वो अब यही देखा जाएगा कि कौन ऑडिट अब फर्म जो है वो एंटर करेगी बीसीजी के अंदर। और जैसा कि मैंने कहा ना, big 4 अगर आ गई, कोई एक आ गया, तो फिर सब कुछ कहीं ना कहीं बदलता हुआ नजर आए। ये फर्स्ट स्टेप है और ये मेक स्टेप होगा। सो दैट इंतजार करते हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, देखते हैं। बस यहाँ पर जो है अंदर का मामला ना जल्दी जल्दी सुलझना चाहिए, बस हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है। स्टॉक तो चल जाएगा, हमारे सामने अभी बहुत सारी चीजें क्लियर होना बाकी है, तो हम उसके लिए वेट कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा और टाइम, इतना टाइम पे कर दिया है ऑलरेडी, थोड़ा सा और झेल लेंगे। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और आप वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।